तो हाई फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल Gtech pro hindi में। तो ये realme के तरफ से realme watch 3 Pro है। एक्चुअली ये realme का एक फ्लैगशिप स्मार्ट वॉच है जो कि बहुत ही तगड़े तगड़े स्पेसिफिकेशंस के साथ आ जाता है। सिर्फ ये जो है 5000 रुपये में लॉन्च हुआ था फ्लिपकार्ट पे, लेकिन रिसेंटली मैंने फ्लिपकार्ट के बिग बिलियन डे सेल पे सिर्फ इसे जो है 4000 रुपये में बाई किया था, जो कि बहुत ही तगड़ा डील है। और रिसेंटली मैंने इसका unboxing एंड जो है फुल सेटअप वीडियो भी डाला था, उसका लिंक जो है आपको आई बटन पे मिल जाएगा। लेकिन इस वीडियो पे मैं इसका जो है फुल रिव्यू जो है करने वाला हूँ और आपको बताने वाला हूँ कि ये कितना वर्थ it है, इसे आपको जो है 5000 के अंदर जो है कंसिडर करना चाहिए या नहीं। तो without wasting any time directly video को जो है स्टार्ट कर देते हैं। तो अभी थोड़ा मैं पहले जो है ओवरव्यू दे देता हूँ आज का। तो ये वॉच जो है मैंने सिल्वर कलर पे बाई किया है इसका, और एक ब्लैक कलर वेरिएंट भी आ जाता है। तो वॉच के इस साइड पे आपको जो है एक पावर बटन और जो है माइक्रोफोन होल मिल जाता है। जैसे कि ऑब्वियसली ये एक ब्लूटूथ कॉलिंग स्मार्ट वॉच है तो ऑब्वियसली आपको माइक्रोफोन इसमें काम आ जाएगा, ठीक है। और बैक साइड टोटली प्लास्टिक का है एंड इसमें जो है आपको SpO2 heart rate sensors वगैरह देखने को मिल जाता है, ठीक है। और चार्जिंग पिन भी इधर ही है। और इस साइड में आपको जो है अपना लाउड स्पीकर देखने को मिल जाता है जो आपके कॉलिंग पे काम आ जाएगा। एंड जो स्ट्रैप्स है वो भी सिलिकॉन का स्ट्रैप्स है, लेकिन जो बकल है वो टोटली प्लास्टिक का है, मतलब पूरा बिल्ड ही प्लास्टिक का है, ठीक है। और अगर मैं स्ट्रैप्स के बारे में बात करूं तो स्ट्रैप्स भी थोड़ा मुझे पतला लगा है। इसका स्ट्रैप्स भी कभी कभी जो है डस्ट गैदर कर लेता है, तो वो भी थोड़ा मुझे इशू लगा है। तो अभी थोड़ा बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात कर लेते हैं। तो फर्स्ट इंप्रेशन के लिए मैं जब देखा इस स्मार्ट वॉच को तो मुझे लगा कि मेटलिक बिल्ड इसमें दिया गया है, लेकिन ऐसा नहीं है। जैसे कि मैं आगे इसको यूज़ करता गया मुझे पता चला कि ये जो है एक फुल्ली प्लास्टिक बिल्ड के साथ आ जाता है, लेकिन इसका लुक टोटली मेटलिक है, मतलब इसमें पॉलिश मेटलिक लुक दिया गया है, इसलिए थोड़ा सा प्रीमियम लगता है। लेकिन फिर भी realme ने जो बिल्ड क्वालिटी में थोड़ा जो है कॉम्प्रोमाइज़ किया है, ठीक है। और एक चीज़ ये भी है, मतलब इसका डायल थोड़ा बड़ा है, तो स्मॉल रिस्ट वालों को थोड़ा जो है डायल से प्रॉब्लम हो सकता है, उनके हाथ में अच्छा ये नहीं भी दिख सकता है, ठीक है। एंड इस वॉच में आपको IP68 water resistance rating मिल जाता है, ताकि आपको हल्के फुल्के वाटर से या फिर जो है डस्ट से कोई परेशानी ना हो। एंड अभी थोड़ा डिस्प्ले के बारे में बात कर लेते हैं। तो इसमें सामने की तरफ 1.78 इंच का एक AMOLED display दिया गया है, जो कि ऑलवेज ऑन डिस्प्ले भी सपोर्टेड करता है। तो मेनली इसका डिस्प्ले क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा क्रिस्प एंड कड़क लगा। इसमें आपको 500 निट्स का भी ब्राइटनेस दिया गया है, इसलिए आउटडोर पे ये बहुत ही ज़्यादा ब्राइट है और आउटडोर विजिबिलिटी भी ओवरऑल इसका अच्छा है। तो 5000 के नीचे जितने भी स्मार्ट वॉचेस आते हैं ये उनमें से one of the best display जो है प्रोवाइड कर लेता है। एंड मैं आपको और एक चीज़ बता दूं, इसमें 56 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है। तो इस स्मार्ट वॉच में स्क्रॉलिंग बहुत ही ज़्यादा स्मूथ है, ये मुझे सबसे ज़्यादा अच्छा लगा है एक फीचर। जब भी मैं स्क्रॉल करता हूँ मेरा ओवरऑल एक्सपीरियंस जो है इससे बहुत ज़्यादा एनहांस हो जाता है और स्क्रॉलिंग का मतलब एक्सपीरियंस भी बहुत ज़्यादा स्मूथ है इसमें। एंड इस स्मार्ट वॉच में आपको दो प्रकार के ऑलवेज ऑन डिस्प्लेस मिल जाते हैं, एक जो है एनालॉग डिस्प्ले मिल जाता है, एक जो है डिजिटल डिस्प्ले मिल जाता है। एंड इन दोनों को ही मैंने आउटडोर पे टेस्टिंग किया है। थोड़ा मुझे जो है डिजिटल का ब्राइटनेस अच्छा लगा है, लेकिन एनालॉग का ब्राइटनेस इतना अच्छा नहीं लगा है। हालांकि मिड सनलाइट पे ठीक ठाक ये अच्छा विजिबिलिटी दे देता है, लेकिन अगर हार्ड सनलाइट होता है तो ऑब्वियसली ये बहुत ही ज़्यादा स्ट्रगल करता है। एंड इसमें और एक चीज़ मुझे मिला है, इसका बेजल्स आप देख रहे हैं कि बहुत ही ज़्यादा बड़ा बड़ा मोटा मोटा बेजल्स है। हालांकि 5000 के नीचे जो स्मार्ट वॉचेस अभी आने लगे हैं, जैसे कि पेबल कॉस्मोस अल्ट्रा हो गया या फिर फिटसॉट क्रिस्टल हो गया, वो बहुत ही पतले पतले जो है वेजल्स प्रोवाइड करते हैं, लेकिन इसमें आपको वेजल्स थोड़े जो है मोटे देखने को मिल जाते हैं। एंड इसका जो ओवरऑल UI and software का एक्सपीरियंस है वो भी मुझे अच्छा लगा, स्क्रॉलिंग भी स्मूथ है। अगर आपको फुल फीचर्स वगैरह देखना है कि सॉफ्टवेयर में इसका जो है क्या क्या फीचर्स वगैरह दिया गया है, वो मैंने अपने फुल सेटअप वीडियो में डिटेल से जो है आपको बताया है, तो इस वीडियो में मैं फिर से उसको कवर नहीं करना चाहता हूँ। लेकिन एक चीज़ मैं आपको बता दूँ कि इसका UI and watch interface अच्छा है, लेकिन जैसे कि आजकल के वॉचेस में आपको इनबिल्ट गेम्स वगैरह एंड जो है कैलकुलेटर वगैरह का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है, लेकिन इसमें आपको वैसा फीचर्स जो है नहीं मिल जाता है, ठीक है। बाकी सेंसर्स के बारे में बात करूँ तो इसमें SpO2, heart rate sensor, sleep monitoring, stress monitoring जैसे जो स्टैंडर्ड सेंसर है सब कुछ इसमें मिल जाता है। जैसे कि अभी मैं हार्ट रेट सेंसर यूज़ कर रहा हूँ तो मुझे हार्ट रेट सेंसर के रिगार्डिंग कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिला है और जो है ये सही से काम कर रहा है। लेकिन इसके जब मैं इसके SpO2 sensors को यूज़ कर रहा था, जैसे कि अभी देख रहे हैं कि मैं SpO2 sensor use कर रहा हूँ, तो कुछ देर बाद मुझे जो है एक ऐसा एरर पॉपअप मैसेज जो है आ जाता है। तो ये मैं दो बार टेस्ट करता हूँ फिर भी जो है दो बार ये दिखाता है, मुझे पता नहीं क्यों। आपके डिवाइस पे भी अगर ऐसा इशू आ रहा है तो मुझे कमेंट पे आप बता सकते हैं। लेकिन मैंने इसके स्ट्रैप्स को टोटली जो है अच्छे से टाई अप किया है, मतलब टाइटली टाई अप किया है, फिर भी ये इशू जो है दिखा रहा है, ठीक है। तो अभी थोड़ा दोनों सेंसर्स को जो है टेबल पे रख के भी टेस्ट कर लेते हैं, क्योंकि बहुत सारे स्मार्ट वॉचेस जो है टेबल पे भी रीडिंग दिखा देते हैं। तो अभी मैं थोड़ा हार्ट रेट सेंसर जो है टेस्ट कर लेता हूँ। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि हार्ट रेट सेंसर्स पे भी जो है एरर मैसेज शो कर रहा है, इसका मतलब ये है कि कोई गड़बड़ी जो है सेंसर्स के रिगार्डिंग नहीं है। एंड थोड़ा जो है SpO2 पे भी टेस्ट कर लेते हैं ताकि हमको जो है कंफर्मेशन मिल जाए। तो फिलहाल जैसे कि आप देख सकते हैं कि SpO2 भी एरर दिखा रहा है, इसका मतलब ये है कि सेंसर्स में कोई गड़बड़ी नहीं है, सेंसर्स क्वालिटी इसका अच्छा है। तो अभी थोड़ा जो है वर्कआउट मोड्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो इसमें आपको 110 प्लस जो है वर्कआउट मोड मिल जाता है, लेकिन इनबिल्ट आपको स्मार्ट वॉच के अंदर 10 से लेके 15 जो है स्पोर्ट्स मोड दिख जाएंगे। और जो रेस्ट स्पोर्ट्स मोड है वो आपके realme link के ऐप के थ्रू जो है आप इसमें इंक्लूड कर सकते हैं और कुछ स्पोर्ट्स मोड जो है हटा भी सकते हैं एंड एज वेल एज जो है इंक्लूड भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ऐसा उनका सीन है। एंड कैसे जो है इंक्लूड करना है और स्पोर्ट्स मोड वगैरह हटाना है सब कुछ जो है मैंने अपने फुल सेटअप वीडियो में बता दिया है, तो उसको जाके आप देख सकते हैं, आपको सारा आइडिया जो है मिल जाएगा। एंड आप लोग इस स्मार्ट वॉच को एज ए फिटनेस ट्रैकर भी यूज़ कर सकते हो, क्योंकि इसमें आपको इनबिल्ट GPS का भी सपोर्ट मिल जाता है। इसके वजह से क्या होता है ना, वो आप जो है कितना डिस्टेंस चल रहे हो और कहाँ कहाँ चल रहे हो सब कुछ जो है आपको realme link app के थ्रू जो है मैप पे ही दिख जाएगा। तो बहुत ही ज़्यादा कन्वीनियंट फीचर है इसका। आप देख सकते हैं जब भी मैं जो है वर्कआउट मोड ऑन करता हूं तो ऑटोमेटिकली ये GPS को कनेक्ट होने का कोशिश करता है, लेकिन मेनली आपका realme link app जो है Realme link app के साथ जो है स्मार्ट वॉच पेयरअप होना चाहिए। उसके बाद जो है ये अपने आप ही नोटिफिकेशन आपको शो कर देगा कि GPS connected करके शो कर देगा, ठीक है। और आपको यहीं पे जो वर्कआउट मोड है उसका इंटरफेस है, अभी मैं जो दिखा रहा हूँ उस पर ही सारा डिटेल्स, आप कितना किलोमीटर चले हो, कितना स्टेप्स चले हो, सब कुछ एक्यूरेटली जो है आपको GPS के थ्रू दिखा देगा। तो स्पोर्ट्स मोड के लिए या फिर जो पेडोमीटर है उसके लिए बहुत ही ज़्यादा ये एक्यूरेट निकल के आ जाता है। एंड फॉर बिगनर्स मैं स्पेशली एक वीडियो लाने वाला हूँ जिसमें मैं आपको डिटेल से बताऊंगा कि इसका इनबिल्ट GPS जो है कैसे काम करता है और Realme link app के थ्रू जो है आप अपना एक्टिविटी ट्रैकिंग जो GPS के तरफ से जो है रिकॉर्ड हुआ है वो कैसे जो है चेक कर सकते हो। तो वो वीडियो आपको बहुत ही जल्द जो है इस चैनल पर मिल जाएगा। तो मेनली जैसे कि ये एक ब्लूटूथ कॉलिंग स्मार्ट वॉच है, तो थोड़ा मैं ब्लूटूथ कॉलिंग के बारे में भी बता देता हूँ और एक ऑडियो सैंपल भी ब्लूटूथ कॉलिंग के रिगार्डिंग में दे देता हूँ। तो पहले ब्लूटूथ कॉलिंग करने के लिए आपको फ़ोन पे जाना पड़ेगा। फ़ोन के बाद आप देख सकते हैं कि कॉन्टैक्ट्स, कॉल हिस्ट्री एंड जो है डायल पैड का भी ऑप्शन दिखा देता है। तो ऑब्वियसली मैं इधर से जो है एक कॉल लगा देता हूँ और आपको एक सैंपल जो है सुना देता हूँ।
हेलो,
हाँ,
मेरी आवाज़ कैसी आ रही है?
क्लियर है।
और मतलब कोई नॉइस डिस्टॉर्शन?
नहीं नहीं।
ठीक है, thank you.
तो ये जो आपने ऑडियो सैंपल सुना ये एक्चुअली Realme Watch 3 Pro का ब्लूटूथ कॉलिंग का सैंपल है। और इसमें जैसे कि आपने सुना, मैं अपने मम्मी के साथ बात कर रहा था, मैंने उन्हें पूछा कि कैसा जो है कॉल क्लैरिटी वगैरह आ रहा है, तो उन्होंने बोला कि अच्छा क्वालिटी आ रहा है। लेकिन ये टोटल सिनेरियो जो है इंडोर्स में था, ठीक है। लेकिन मेरे हिसाब से आउटडोर्स पे अगर आप ट्रैफिक वाले एरिया पे या फिर भीड़ भाड़ वाले एरिया पे चले जाते हो ना, तो थोड़ा जो है नॉइज़ ये गैदर कर सकता है इसका माइक। लेकिन ओवरऑल मेरे हिसाब से मुझे जो इंडोर्स पे क्वालिटी मिला है वो मुझे जो है सेटिस्फाइंग लगा है। तो फिलहाल थोड़ा बैटरी के बारे में बात कर लेते हैं। तो बैटरी के बारे में मैं इलेबोरेटली नहीं बता सकता हूं क्योंकि मैंने फुल 0 to 100 या फिर 100 to 0 testing नहीं किया है। तो लेकिन आज जब मैं टेस्ट कर रहा था, जैसे कि मैं 24 आवर्स ये वॉच को चलाया हूँ और उससे पहले मैं जो है 100% चार्ज किया था, और अभी जैसे कि मैं वॉइस ओवर कर रहा हूँ तो मेरे वॉच में जो है 80% जो है चार्ज है। तो ऑब्वियसली जैसे कि मैं थोड़ा जो है हैवी यूज़ किया था तो एक दिन में मेरा 20% चार्ज जो है ख़त्म हो गया। तो ऑब्वियसली इसके हिसाब से 4 से 5 दिन जो है मेरा वॉच चल सकता है ज़्यादा से ज़्यादा। एंड जैसे कि इस यूजर्स पे मैंने जो है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले ऑन नहीं किया था। अगर आप ऑलवेज ऑन डिस्प्ले यूज़ करते हैं तो ऑब्वियसली इससे भी कम आपको बैटरी लाइफ मिल जाएगा। तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ा हो गया है क्योंकि मैंने ऑलमोस्ट सारा एस्पेक्ट्स जो है स्मार्ट वॉच के रिगार्डिंग कवर अप कर लिया है। फिर भी जैसे कि मैं एक जो है स्टूडेंट हूँ प्लस जो है पार्ट टाइम यूट्यूब कर रहा हूँ, तो मेरे को दोनों को मैनेज करना थोड़ा मुश्किल होता है। इसलिए अगर मेरे से कुछ भी जो है Realme Watch 3 Pro के बारे में जो है छूट गया है इस वीडियो में बताना, तो ऑब्वियसली इसके लिए मैं बहुत ही ज़्यादा माफ़ी चाहता हूँ। उसका फीडबैक जो है आप कमेंट सेक्शन पे दे सकते हैं, ठीक है।
तो अभी फ़िलहाल जो है डायरेक्टली कंक्लूजन पे आ जाते हैं। जैसे कि ये मैंने 4000 रुपये में ख़रीदा था, लेकिन अभी जो है 5000 रुपये का चल रहा है। और 5000 रुपये में ये स्मार्ट वॉच आपको क्या कुछ नहीं देता, GPS दे देता है, मतलब इनबिल्ट GPS दे देता है, एक कड़क AMOLED display दे देता है, उसके साथ एक अच्छा क्वालिटी का ब्लूटूथ कॉलिंग प्लस जो है realme जैसे ब्रांड का सपोर्ट। तो मेरे हिसाब से तो टोटली मुझे जो है सेटिस्फाइंग लगा है। आप 5000 रुपये के अंदर बाई कर सकते हैं, लेकिन इसमें आपको ध्यान ये रखना है कि आपको बड़े बेजेस जो है देखने को मिल सकते हैं। एंड जो है इसका डायल साइज जो है थोड़ा बड़ा है, स्मॉल रिस्ट वालों के लिए थोड़ा ऑकवर्ड ये हो सकता है। एंड इसमें आपको फुल्ली जो है प्लास्टिक बिल्ड देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो मैं ऐसे ही ऑनेस्ट वीडियोस लेके आता हूँ और सारा जो गैजेट्स बाय करता हूँ अपने पैसों से बाय करता हूँ, इसलिए आप जो है चैनल को बिल्कुल जो है सपोर्ट कीजिएगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को ऑब्वियसली जो है सब्सक्राइब भी कीजिएगा। Thanks for watching this video.